दोस्तों, physics for beginners के सेकंड लेक्चर में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग फर्स्ट टॉपिक की शुरुआत करने वाले हैं। आपको याद होगा कि पिछली वीडियो में मैंने आपको पूरा सिलेबस बता दिया था और ये भी बताया था कि क्यों नाइन्थ ज़रूरी है इलेवेंथ के लिए और टेंथ ज़रूरी है ट्वेल्थ के लिए और आगे चल के ये इंपॉर्टेंस बन जाती है। तो अगर आपको सिलेबस जानना है तो पिछली वीडियो जाके देख लीजिए। आज हम बात कर रहे हैं फर्स्ट टॉपिक की, द states of motion, यानी कि motion की कितनी स्टेट्स होती हैं। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि motion की दो स्टेट्स होती हैं, एक होती है स्टेशनरी, एक होती है motion, यानी कि एक होता है रेस्ट में और एक चल रहा होता है। ठीक है, तो आज हम इन दोनों स्टेट्स को समझना चाहते हैं। बात करते हैं स्टेशनरी की। देखिए, इस वक्त आप कहाँ हैं? अगर आप अपने कमरे में बैठ के, किसी रूम में बैठ के, किसी जगह पे बैठे हुए हैं, वहां से अगर आप देखने की कोशिश करें आपके आसपास जितने भी ऑब्जेक्ट्स हैं उसमें से कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो अपनी जगह से नहीं हिल रही हैं। मान लीजिए कि अगर आप रूम में हैं तो रूम में हो सकता है कि टेबल हो, चेयर हो या अलमारी हो, आपका कबर्ड हो, कुछ भी हो सकता है। तो वो अपनी जगह से हिल रहा है क्या? मतलब वो स्टेशनरी है, वो रेस्ट पोजीशन के अंदर है। इसको समझने के लिए एक छोटी सी एक्टिविटी कर सकते हो, फन एक्टिविटी आप कर सकते हो कि आपके आसपास आप बाहर निकलिए, आप घर से बाहर निकलिए, आसपास आपको पेड़ दिखेगा या कोई शॉप दिखेगी या फिर कोई हाउस दिखेगा, उन्हें आप देखें, क्या वो अपनी जगह से हिल रहे हैं? नहीं हिल रहे हैं। ठीक है, आप मान लीजिए कि बगल की एक शॉप पे जाते हैं और शॉप के सामने, जस्ट सामने जाके आप खड़े हो जाइए और आराम से वहां खड़े होकर घूरते रहिए शॉप को। आप अपनी जगह पे खड़े हैं, शॉप अपनी जगह पे है, मतलब आपकी एक पोजीशन है, शॉप की एक पोजीशन है। एक घंटा इंतजार कीजिए, क्या शॉप अपनी जगह से हिल जाएगी? नहीं हिलेगी। इसका मतलब टाइम के साथ साथ जहां पे पोजीशन चेंज ना हो ऑब्जेक्ट की, तो वो ऑब्जेक्ट स्टेशनरी ऑब्जेक्ट है। आप चाहें तो ट्यूबलाइट के सलमान खान की तरह कोशिश कर सकते हो, होगा कुछ भी नहीं। शॉपकीपर आपको कुछ इस तरीके से देखेगा और आप उसको कुछ इस तरीके से देखेंगे। एक घंटे तक आप इंतजार करेंगे, एक घंटे के बाद पुलिस जरूर आ जाएगी, वो आपको अपनी जगह से जरूर हटा देगी, तो वहां आप motion में आ जाओगे। वहीं अगर आप बात करते हो दूसरे state of motion की, स्टेशनरी के अलावा motion की बात करते हो कि भाई motion में है, तो जैसे कोई ऑब्जेक्ट है, जैसे कोई गाड़ी है, मैं यहां खड़ा हुआ हूं और गाड़ी मुझ तक ट्रेवल करके आ रही है। अब गाड़ी मुझ तक ट्रेवल करके आ रही है, इसका मतलब वो motion कर रही है। लेकिन ये बात मुझे कैसे पता चली? भाई मैं ये कैसे कह सकता हूं कि गाड़ी motion कर रही है? मैंने खुद के रिलेटिव, मतलब मैंने खुद के रिस्पेक्ट में देखा है कि गाड़ी motion कर रही है, क्योंकि मैं अपनी जगह से नहीं हिल रहा हूं। और फिर मैंने ऑब्जर्व किया कि गाड़ी या तो मेरी तरफ आएगी या गाड़ी मुझसे दूर जाएगी। तो मतलब मेरे रिस्पेक्ट में, मैंने खुद को पॉइंट माना है, सेंटर पॉइंट, मेरे रिस्पेक्ट में गाड़ी ने motion किया है, गाड़ी की पोजीशन चेंज हुई है टाइम के साथ। मतलब पांच मिनट पहले ये गाड़ी यहां थी, पांच मिनट के बाद ये मेरे बहुत करीब आ गई और अगले पांच मिनट में ये मुझसे दूर चली गई। तो इसका मतलब क्या हुआ? टाइम के साथ साथ कार ने मेरे रिस्पेक्ट में अपनी पोजीशन बदली है। तो मैं क्या हूं यहां पे?
मैं यहाँ पे हूँ सेंटर पॉइंट, ओरिजिन पॉइंट या फिर रेफरेंस पॉइंट। इसको तीनों में से कुछ भी कह सकते हो आप। आप रेफरेंस पॉइंट भी कह सकते हो, सेंटर पॉइंट भी कह सकते हो या फिर ओरिजिन भी कह सकते हो। जब आप हायर मैथमेटिक्स पढ़ते हो तो ओरिजिन कहते हो, physics में मेनली इसको रेफरेंस पॉइंट कहा जाता है। ये दोनों वर्ड्स याद कर लीजिए, ये डेफिनेशन में बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हैं डेफिनेशन कुछ इस तरीके से है कि रेफरेंस पॉइंट के रिस्पेक्ट में अगर सामने वाले ऑब्जेक्ट की टाइम के साथ साथ पोजीशन बदली है तो वो motion में है, क्योंकि गाड़ी को वहां से यहां आने में टाइम लगा, फिर यहां से आगे जाने में भी टाइम लगा। तो दो चीजें इंपॉर्टेंट है, एक मैं ओरिजिन यानी कि रेफरेंस पॉइंट, दूसरा टाइम। जैसे शॉप वाले एग्जांपल में क्या था, आपने एक घंटा इंतजार किया लेकिन टाइम बीतने के बाद भी शॉप अपनी जगह से नहीं हिली। इसका मतलब टाइम एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है और रेफरेंस पॉइंट एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अब रेफरेंस पॉइंट आप कहीं भी बना सकते हो। जैसे मान लो कि आप बाहर खड़े हुए हो और बाहर आपके सामने एक पेड़ है, पेड़ के पास एक गाड़ी है, फिर गाड़ी का ओनर आता है, गाड़ी में बैठता है और गाड़ी लेके चला जाता है। तो पेड़ के रिस्पेक्ट में गाड़ी अब उससे दूर जा रही है, यानी कि motion कर रही है। तो यहाँ पे मैंने पेड़ को रेफरेंस पॉइंट बनाया, सेंटर पॉइंट बनाया। तो दो इंपॉर्टेंट चीजें आपको याद रखनी है, एक टाइम, दूसरा रेफरेंस पॉइंट। अब इसके अलावा बहुत सारे एग्जाम्पल है, जैसे कि चिड़िया है, तितली है, और भी कई तरीके के जीव जंतु हैं जो motion करते हैं, और कुछ तो प्राणी हमारे ऐसे पड़ोसी भी होते हैं जो भी motion करते हैं। कहना नहीं चाहिए पड़ोसियों के बारे में, पड़ोसी अपना सगा होता है, लेकिन फिर भी जो motion कर रहा है, जो हमारे रिस्पेक्ट में हमसे दूर जा रहा है या हमारे पास आ रहा है, तो वो motion कर रहा है, और जो नहीं जा रहा है, जो वहीं का वहीं है, तो वो स्टेशनरी है। ये चीज आप नाइट स्काई में भी देख सकते हो। देखिए नाइट स्काई में एक कॉन्स्टेलेशन होती है, यानी कि तारों का एक झुंड होता है, एक समूह होता है, एक शेप होता है, इसको हम कहते हैं ओरियन। ओरियन का शेप जो है एक आदमी की तरह दिखता है जो कि शिकार कर रहा है, इसको हंटर भी कहते हैं, ठीक है, हंटर मतलब शिकारी होता है। तो यहां पर ये तीन स्टार आप देख रहे हो ना, इसको कहते हैं ओरियन बेल्ट। मतलब ये सितारे कभी एक दूसरे से दूर नहीं जाएंगे, ये बेल्ट हमेशा बनी रहेगी। तो होता यह है कि ईस्ट की तरफ से ये उगता है, यानी कि राइज होता है, और वेस्ट में कहीं जाके डूब जाता है, यानी कि सेट हो जाता है। इस बीच इन तीनों तारों के बीच की पोजीशन नहीं बदलती है, मतलब ये तीनों तारे एक दूसरे के लिए रेस्ट में है, स्टेशनरी है। लेकिन अगर हम हमारी बात करें, हमारे हिसाब से तो वो ईस्ट से आए और वेस्ट में चले गए, इसका मतलब उन्होंने motion किया है। लेकिन उन तारों के हिसाब से उन लोगों ने एक दूसरे से दूर motion नहीं किया है। तो आपको स्टेशनरी कैसे पता चलेगा और motion कैसे पता चलेगा? रेफरेंस पॉइंट के रिस्पेक्ट में, ठीक है। सो फ्रेंड्स, ये हो जाती हैं दो स्टेट्स, स्टेशनरी और motion. I hope आपको समझ में आई होगी। अब आपको एक्सरसाइज ये करनी है कि अपने आसपास चीज़ों को देखना है, ऑब्जर्व करना है कि कुछ चीज़ें तेज़ दूर जा रही हैं, कुछ आराम से आ रही है, तो इसका मतलब उनका motion धीरे है, तेज़ है। ये सारी चीज़ें आपको ऑब्जर्व करनी है अपने आसपास।
तो दोस्तों ये हो जाता है फर्स्ट टॉपिक स्टेशनरी और motion का। I hope आपको समझ में आया हो। इसके बाद भी इसके अंदर आपको कोई दिक्कत आती है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। See you in the next one.